जै गुर्दे मित्रो, मित्रो GBS पामस्टी चैनल में आप सभी का हार्तिक स्वागत है अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आईकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे लिटेश वीडियो को देख सके मित्रों आज हम चर्चा करने वाले हैं बुद्ठ पर्वद पर व्रत के चिन कंदूरी मांट बोलते हैं अगर इस पर्वद पर व्रत का चिन है मतलब कंदुक कचिन मतलब यह आपका सरकल साइन इस परकार से अगर बना हुआ है तो क्या परिणाम देगा देखो सबसे पहले तो यह एक कंडिशनल साइन होता है भी कि अगर यह शुब बुध परवत पर है अथाथ बुध परवत आपका वेल सेटल्ड है किसी तरीके का उसमें मतलब जो है दबावा गारा नहीं है अच्छा है मतलब ठीक है उबरा हुआ है ठीक है शुब है ठीक है और उसके बाद उस पर यह कंडुक चिन ब्रत कचिन आजाता है तो यह शुब परिणाम देने वाला होगा अगर यह अशुब है बुद्परवत दबा हुआ है पेडित है तो वहाँ पर फिर यही कंडुक कचिन यह व्रत कचिन आपको अशुब परिणाम किस परकार से देगा तो सबसे बड़ी बात तो यह चिन एक रक्षा करने का ही काम करेगा वर्ग की बाती ही तो यह चतुर जो चलाक जो लोग होते हैं जो चंचल परवर्ती के लोग होते हैं इनको आप दल बदलू लोग भी कह सकते हैं तो उस तरीके के लोगों से यह चेनल शुब बुद्परवत पर आपकी रक्षा करने वाला कितने लोग होते हैं कि पहले आपकी तरफ हैं आपसे बात कर रहे हैं आपके साथ पूरा दिन उनका उठना बैठना है सब परकार से वे आपके हित्मे हैं और अचानक से कुछ ऐसी इस्तती बनती है कि जब आपको उनका सारे क्यावशक्ता होती है तो वे दल बदल जाते हैं म आपकी रक्षा करने वाला रहेगा, अच्छा लेकिन यदि अशुब बुद्परवत पर यही वृत्त का चिन है तो यह अशुब परिणाम देने वाला रहेगा, यह किस परकार से अशुब परिणाम देगा आपको मार दे, ऐसी भी इस्तती हो सकती है तो ये प्रणाम कुछ इस परकार के शास्त्रों में कहे गए हैं तो इसको आप बताएगा अगर आपने कभी इस तरीके के चेना अगर आप देखते हैं तो फिर इसका बताएगा ये बहुत ही कम लोगों के हाथ में पाया गया है व्रतकाचेन बुद्परवदपार तो मित्रों जानकारी अगर आपके अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा और चैनल को सबस्क्राइब कीजिएगा जै गुर देव